नमस्कार आप सभी का स्वागत करते हुए मुझे खुशी और विशेस खुशी हो रही है आज अमारे बीच अरिहन के कप्तान और सारे बाधूर सैनिक मौजूद है सात्यों आज धंदरस के दिन परंपरा के तौर पर हम भारतिय अपने परिवार के लिए अपने घर के लिए कुछ नई कुछ विशेस बस्तू लाते हैं यह नई बस्तू समुरुद्धी की सूब प्रतीक भी होती हैं और भविश्य के लिए एक मंगल कामना भी है अबली पर हरिहंत के सफल अभियान के रूप में एक ऐसा अनुठा अनुपम उपहार दिया है जो भारत के इतिहास में बेमिसाल है कि जब देश कि दूर्गा कुजा और विज्या दस्वी का उत्सव मना रहा था तब आप अरिहंत उसके साथ आप सब देश के दुश्मनों के विनास के लिए और हमारे देश की रक्षा के लिए आप सारे अभियान में और अभ्यास में जूटे हुए थे आपका यह अभियान श्री और सम्रुद्धी की सुरक्षा और सम्रक्षा के लिए एक तपस्या तो हाई ही है हमारे परिवेश में परमाणू हत्यारों की बढ़ोत्री के बीच देश की सुरक्षा के लिए क्रेडिबल नुकलियर डेटरेंस बहुत आवशक है अरिहंत का अर्थ है दुश्मन को नस्ट करना अरिहंत की सफलता देश के लिए एक बहुत बड़ी एक वे मिसाम उपलग्दी है देश की सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ा कदब है अरिहंत भारत के दुश्मनों के लिए शांती के शत्रों के लिए एक खुली चेतावनी है कि वे भारत के खिलाब कोई दुशांस न करेंगी अरिहंत की सफलता नुक्लियर ब्लगमेल का माकूल और मुह तोड़ जवाब है आपकी इस सफलता ने भारत की सुरक्षा को कई गुना स्रदड और ससक्त किया है और भारत का हर भारतिय का मस्तव एक बार फिर गर्व से उंचा हुआ है इसलिए आज पुरे देश और सवासो करोड भारतवासों की ओर से मैं अरिहंत के डेटरन प्रेट्रोल के बंगत आपकी वापसी पर आपका हर दिख स्वागत करते विए अपां और खोशी का अनुभाव कर रहा हूँ सारा भारत आपका कृतग्य है कि आपने पिछले लगभग एक माह के दोरान हमारे परमाणू त्रिकोण के स्थापित कर दिया है नुक्लियर ट्राइंगल से हमने अपने परमाणू हत्यारों की क्रेडिबल डिटरेंस उसकी क्षमता स्थापित कर दी है मैं इस प्रयास से जुड़े सेना के सभी इतिकारियों सैनी को वैज्यानी को और स्ट्राटेजिक फोर्स कमान को और अरिहन तथा पूरे कर्मी दल को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं आप सभी का बहुत बहुत अभिवादन भी करता हूं मुझे बड़ी प्रसनता है कि आप सभी ने बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से और टीम स्पिरिट के साथ एक अथर परिशन किया और देश की सुरक्षा के लिए अपने उद्देशों को एचिव किया हसिल किया साथ क्यों आज नुकलियर ट्राइंगल की सभल स्थापना पर स्वर्गिय प्रधान मंत्रिसी बाजपाई जी अर भुर्तपुर्व राश्पती स्वर्गिय स्री कलाम की याद आना बहुत स्वाभाविक है 1998 की सभलता को हमने पूर्ण सामर्थवे आज बदल दिया है आज की हमारी ये सभलता और ख्षमता भारत ने अपने बल भुते पर हांसिल की है ये सामर्थ देश के उजबल भविश्य के लिए और शक्तिशाली नए भारत के निर्माण के लिए एक महत्वकुन कदम होगा साथियों भारत शांति प्रिय देश चांती और सद्वाव की हमारी परंपरा हमारी ताकत है यह हमारी कमज़री नहीं है शांती के लिए हमारी प्रतिवत लताका स्लोथ और आधार यही हमारी शक्ति है भारत किसी को छेड़ता नहीं, लेकिन अगर कोई भारत को छेड़े, तो भारत उसे छोड़ता भी नहीं है। पेत्र और पूरे इंडो पसिफिक में शांती और सुरक्षाव स्थिर्ता के लिए बहुत महत्वरक्ती है। विश्व सांती और स्थिर्ता के लिए भारत का योगदान अग्रणी रहा है और आगे भी रहने वाला है। विश्व भलीभाती जानता है और उसे पूरा भरोसा है कि भारत एक जिम्मेवार परमाणू शक्ती है। सदेव सतर्क रहना और सुरक्षा के कठोर से कठोर नियमों का पालन करना ये भारती परमपरा रही है। साथ्यों हमारे देश का एक जीवन दर्शन रहा है कि राष्ट्ररक्षा समम पुन्य हो। राष्ट्ररक्षा समम व्रतम राष्ट्ररक्षा समम यगनो द्रश्टो नईवच नईवच यानी मैं राष्ट्ररक्षा जैसा न तो कोई पुन्य देखता हूं। कि आप हमेशा इसी मंत्र को ले करके राष्ट्ररीह की रक्षा को सर्ववपरीकी रखेंगे आपकी सबलता उस अभयम का भी संदेश लेकर हाती है निर्भैता का भी संदेश लेकर कर गयाती है राश्ट को अभयम का बचन दे रही है राश्ट को निर्भयता का संकल्प दे रही है और इसलिए मैं आप सब को अनेक अनेक बशाई देता हूं बहुत बहुत शुब कामनाय देता हूं धन्यवाद